दोस्तों आज इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा, अगर आप लोगों को एक फिंगरप्रिंट या ओटीपी के द्वारा कस्टमर का PAN कार्ड बनाना है तो किस तरह से बना पाएंगे, किस तरह से आईडी ले पाएंगे, तो पूरा प्रोसेस बताऊंगा। आईडी का कॉस्ट सिर्फ नाइन रुपीज़ है, एकदम स्पेशल ऑफर लगा हुआ है अभी, जस्ट नाइन रुपीज़ में आप आईडी ले पाएंगे। तो किस तरह से, कहां से ले पाएंगे, किस तरह से PAN कार्ड बनाना होता है, पूरा प्रोसेस अभी आपको दिखाऊंगा। एक लिमिटेड टाइम के लिए रहेगा, इसमें आप सारा टाइप का टोटल PAN कार्ड बना सकती है। देखिए यहाँ पर न्यू PAN कार्ड बना सकती है आधार कार्ड के थ्रू, वो इंस्टेंट बन जाता है, मतलब एक दो घंटा के अंदर PAN कार्ड आ जाता है। और यहाँ पर कस्टमर का जो PAN कार्ड है, PAN कार्ड भी बना सकते हैं, उसमें साथ ही साथ जो उसका फोटो और सिग्नेचर अलग से अपलोड कर सकती है, सेम इसी तरह से। और यहाँ पर करेक्शन भी अप्लाई कर सकती है और करेक्शन में भी फोटो साइन अलग से अपलोड कर सकती है। ठीक है, ये एक एक्सक्लूसिव यहाँ पर सर्विस है, दूसरा पोर्टल में अभी तक ये ऑप्शन नहीं आया है। ठीक है, तो हमारा ये पोर्टल में एक्सक्लूसिव लगाया हुआ है। तो आपको अगर आईडी चाहिए, जस्ट नाइन रुपीज़ में आईडी मिल जाएगा, इंस्टेंट आईडी एक्टिव हो जाएगा। और उसके बाद Training Video भी आपको सारा व्हाट्सएप में मिल जाएगा। तो किस तरह से आप आईडी ले पाएंगे और किस तरह से PAN कार्ड बना पाएंगे, पूरा प्रोसेस अभी दिखाऊंगा। तो फ्रेंड्स, आईडी लेने के लिए आपको क्या करना है, गूगल में सर्च करना है Sharif Digital Point. ठीक है, इस तरह से Sharif Digital Point, इस तरह से आपको गूगल में सर्च करना है। Sharif digital point dot com ये वेबसाइट में आना है। आने के बाद आपको यहाँ पर देखिए यूज़र यूज़र रजिस्ट्रेशन, अगर आपने हमारे से आईडी अभी तक लिया नहीं है तो यहाँ पर आके एक आईडी बनाना होगा, इंस्टेंट आईडी एक्टिव हो जाएगा, मतलब तुरंत आईडी एक्टिव हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करके आपको यहाँ पर ये जो फॉर्म है इसको भर देना है। भरने के बाद सबमिट करने के बाद यहाँ पर क्यूआर कोड आएगा नाइन रुपीज़ का, उसमें पेमेंट कर देना है, तुरंत आईडी एक्टिव हो जाएगा। मेल में आईडी पासवर्ड आ जाएगा, प्लस व्हाट्सएप में भी मैं सारा डिटेल सेंड कर दूंगा, प्लस आपको Training Video भी मिल जाएगा। अगर कोई भी इशू आता है PAN कार्ड बनाने में या आपको समझ नहीं आता है, एकदम बहुत इजी सिस्टम है, उसके बाद भी अगर आपको नहीं आता है तो आप मुझे एनीडेस्क लेके आप पूरा मैं आपको दिखा दूंगा किस तरह से होता है। एक जब कस्टमर आएगा तो मुझे बोलिएगा, एनीडेस्क में पूरा आपको हेल्प कर दूंगा, एक PAN कार्ड में दिखा दूंगा किस तरह से अप्लाई करना होता है, फुल प्रोसेस आपको सिखा दूंगा। ठीक है, तो अभी आपको क्या करना है, यहाँ पर यहाँ पर यूज़र रजिस्ट्रेशन में आके आईडी बना लेना है। बनाने के बाद आईडी पासवर्ड जब मिल जाएगा तो यहाँ पर यूज़र लॉगिन में क्लिक करके आपको लॉगिन करना है। लॉगिन करने के बाद आपको इस तरह से डैशबोर्ड मिलेगा। यहाँ पर देखिए टोटल चार्ज सिस्टम मैंने आपको बता दिया किस तरह से है। यहाँ पर Training Video है, ये देख के आप इजीली कर पाएंगे, बहुत सिंपल प्रोसेस है। ठीक है, तो उसके बाद आपको क्या करना है, जब भी कस्टमर आएगा या फिर आपको फर्स्ट वॉलेट रिचार्ज करना होगा PAN कार्ड अप्लाई करने के लिए। यहाँ पर देखिए वॉलेट मैनेजमेंट, यहाँ पर आना होगा। यहाँ पर आके आपको कितना रिचार्ज करना है, मिनिमम पचास रुपये, फिफ्टी रुपीज़ भी यहाँ पर रिचार्ज कर सकती है। ठीक है, तो यहाँ पर आपको अमाउंट डालना है। डालने के बाद यहाँ पर पे नाउ में करने के बाद आपको क्यूआर कोड आएगा, उसमें पेमेंट करने से इंस्टेंट, किसी को भी बोलने या रिक्वेस्ट करने की ज़रूरत नहीं है, ऑटोमेटिकली यहाँ पर पैसा ऐड हो जाएगा आपका आईडी में, यहाँ पर ऐड हो जाएगा। देखिए यहाँ पर पेपरलेस बैलेंस में ऐड हो जाएगा।
ठीक है। तो उसके बाद आपको यहाँ पर जो भी कस्टमर का PAN कार्ड बनाना है, यहाँ पर कस्टमर का फुल नाम लिखना है और यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ, यहाँ पर मोबाइल नंबर लिख के आपको कौन सा टाइप का PAN कार्ड बनाना है आपको वहाँ पर क्लिक करना होगा, ठीक है। अगर करेक्शन में फोटो साइन अलग से अपलोड करना है तो यहाँ पर कर, कर सकती है। अगर माइनर था उसको मेजर करना है तो उसमें दूसरा पोर्टल में करने से क्या होता है, फोटो अलग से आप लगा नहीं पाते हैं। इसमें क्या होगा, आपका फोटो अलग से लगा पाएंगे। तो माइनर से अगर मेजर करना है तो यहाँ पर करके आप उसका फोटो भी और साइन भी लगा सकते हैं इसके अंदर, ठीक है। तो यहाँ पर आपको नॉर्मली करेक्शन अगर ई के वाई सी मतलब खाली आधार कार्ड के थ्रू जो आधार कार्ड फोटो है वही अगर लगाना चाहते हैं तो इसमें करना है। अगर न्यू PAN कार्ड बनाना है, किसी का अगर PAN कार्ड नहीं है न्यू बनाना है तो यहाँ पर भी बना सकते हैं, यहाँ पर भी। यहाँ पर बनाने से आधार कार्ड का फोटो आएगा, ठीक है। ऊपर वाला ऑप्शन में आधार कार्ड का फोटो आएगा और यहाँ पर करने से आ, अलग से फोटो और साइन अपलोड कर सकती है, ठीक है। यहाँ पर आपको कौन सा टाइप का PAN कार्ड बनाना है तो यहाँ पर उसका नाम लिखना है, जो भी नाम <clears throat> लिख के यहाँ पर आपको सबमिट करना है, ठीक है। यहाँ पर कौन सा टाइप का PAN कार्ड बनाना है उसको यहाँ पर क्लिक करके सबमिट करना है। तो अभी मैं आपको यहाँ पर क्लिक करके दिखा देता हूँ, ठीक है। यहाँ पर तो यहाँ पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर ओके करना है। ओके करने के बाद और फ्रेंड्स यहाँ पर एक बहुत ही अच्छा डैशबोर्ड रहेगा, आपको कितना PAN कार्ड आज बनाया, कल कितना बनाया, इस महीने में कितना बनाया, यहाँ पर पूरा रिपोर्ट शो करेगा, प्लस इसका लिस्ट भी शो करेगा। ये पेपरलेस पैन में क्लिक करने से पूरा लिस्ट शो करेगा, एक्नॉलेजमेंट नंबर, कस्टमर का नाम, डेट ऑफ बर्थ। कभी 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 क्या होता है बाद में आपको कस्टमर आता है PAN कार्ड डाउनलोड करने के लिए आता है या मेल में नहीं मिलता है तो आप डाउनलोड करने के लिए वो सब सही है तो आप यहाँ से आप ईजिली आप देख सकती है, ठीक है। तो आपको क्या करना है, यहाँ पर अभी सपोज ये वाला ऑप्शन मैं दिखा देता हूँ, तो इसमें क्लिक करना है, क्लिक करके यहाँ पर ओके करना है, ठीक है। ओके करने के बाद ये पेज ऑटोमेटिक रिडायरेक्ट हो जाएगा और यहाँ पर एक सौ सात रुपये यहाँ से वॉलेट से कट जाएगा। तो रिडायरेक्ट होने के बाद यहाँ पर डायरेक्ट एनएसडीएल का पेज ओपन होगा। आपको क्या करना है, एक बार फर्स्ट टाइम अगर आप लॉगिन कर रही है तो आपको एक बार यहाँ पर एनएसडीएल में भी रजिस्ट्रेशन करना होगा, ये वन टाइम होता है, ठीक है। आपको यहाँ पर क्लिक करना है। अगर आपने रजिस्ट्रेशन कर लिया, जस्ट आपका यहाँ पर मोबाइल नंबर डालना है एजेंट का, सबमिट करना है, मोबाइल में ओटीपी आएगा, सबमिट करना है तो आपके ये पेन अप्लाई का सिस्टम आ जाएगा। अभी इनकम टैक्स डिपार्टमेंट ने ऑर्डर दिया, जो भी लोग PAN कार्ड बनाएगा उसका सारा यहाँ पर एक आईडी होना चाहिए और उसका रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर होना चाहिए, ठीक है। तो इसीलिए ये सिस्टम लगा दिया गया है। तो आपको यहाँ पर एकदम फर्स्ट टाइम अगर कर रही है तो यहाँ पर करना है। करके यहाँ पर आपका देखिए यूज़र नेम है, यूज़र नेम में आपको क्या करना है, यहाँ पर आपका जो भी नाम है, जिस तरह से मेरा नाम शरीफुद्दीन है तो इस तरह से आपको लिखना है, इस तरह से, ठीक है। लिख के यहाँ पर आपका दुकान का नाम भी लिख सकती है यार। यहाँ पर पूरा फुल एड्रेस, दुकान कहाँ पर है, कौन सा जगह से आप अप्लाई करती है, अगर घर से कर रही है तो घर का पूरा एड्रेस, यहाँ पर आपका मोबाइल नंबर और यहाँ पर आपका ईमेल आईडी। यहाँ पर मोबाइल नंबर लिख के रिक्वेस्ट ओटीपी में क्लिक कीजिए, ओटीपी जाएगा, ओटीपी यहाँ पर डालिए, वेरीफाई वैलिडेटेड में क्लिक कीजिए, हो जाएगा। उसके बाद ईमेल में डाल के यहाँ पर वैलिडेट रिक्वेस्ट ओटीपी में क्लिक कीजिए, ईमेल में ओटीपी जाएगा, उसको लगा के यहाँ पर सबमिट कीजिए। सबमिट करने के बाद वन टाइम ये करने के बाद ये रजिस्टर हो जाएगा। उसके बाद आपका एनएसडीएल का जो PAN अप्लाई का पेज ओपन हो जाएगा। तो मेरा तो ऑलरेडी रजिस्टर है, मैं अभी दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर जो भी आपका मोबाइल नंबर है उसको यहाँ पर डाल के यहाँ पर सबमिट करना है। सबमिट करने के बाद इस तरह से ओटीपी आएगा, ठीक है, आपका एजेंट आईडी बन जाएगा, उसी में आपका नेक्स्ट टाइम से ओटीपी आएगा। तो ओटीपी यहाँ पर आ गया, तो यहाँ पर ओटीपी मैंने डाल दिया, यहाँ पर सबमिट कर दिया। देखिए अभी ये वाला पेज आ गया। तो अभी यहाँ पर करेक्शन का जो कस्टमर का जो PAN कार्ड है वो यहाँ पर ही अप्लाई करना होता है। तो इसके लिए आपको यहाँ पर देखिए कस्टमर का आधार नंबर, यहाँ पर कस्टमर का नाम मैंने चूज किया था, फोटो और साइन अलग से अपलोड करने का ऑप्शन। अगर आप ओनली न्यू या फिर ओनली करेक्शन में अगर करेंगे तो ये सब डालने की ज़रूरत नहीं होता है, direct Aadhaar number, PAN number, ये नाम इस, इसको करना होता है। पर मैंने फोटो साइन वाला ऑप्शन को चूज किया था तो यहाँ पर इसीलिए मेरा यहाँ पर उसको डालना होगा। तो अभी मैं डाल के आपको अगला प्रोसेस दिखा देता हूँ किस तरह से होता है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर डालने के बाद आपको सबमिट करना है और ध्यान देना है यहाँ पर पूरा एकदम करेक्ट डिटेल डालना है। अगर गलत डिटेल डालेंगे तो ऊपर में लिखा आएगा आधार ऑथेंटिकेशन फेल। अगर आधार ऑथेंटिकेशन फेल लिखा आता है इसका मतलब आपने जो डाला है उसके साथ आधार कार्ड के साथ मिल नहीं है, इसीलिए मैच नहीं कर रहा है, ठीक है। तो करेक्टली यहाँ पर आ, नाम डालिए, फर्स्ट नेम कस्टमर का जो लास्ट में रहेगा आधार कार्ड में उसको हमेशा लास्ट नेम में डालिए, और जो आधार कार्ड में एकदम शुरू में रहेगा उसको फर्स्ट नेम में, और मिडिल में जितना भी रहेगा अगर एक है तो एक डालिए, अगर एक से ज़्यादा अगर किसी का Sharif Uddin Ahmed अली खान इस तरह से होगा तो जितना भी होगा फर्स्ट नेम और लास्ट नेम छोड़ के सारा मिडिल नेम में जाएगा, ठीक है। इस तरह से अगर होता है तो यहाँ पर सबमिट करना है, यहाँ पर टिक मार्क करके यहाँ पर सबमिट करना है। करने के बाद यहाँ पर वेरीफाई हो जाएगा अगर मैंने करेक्टली डाल दिया है तो, ठीक है। उसके बाद देखिए आपको क्या करना है, यहाँ पर थोड़ा 10 सेकंड वेट करना है। ऊपर में देखिए घूम रहा है, पेज को छोटा हो जाएगा, थोड़ा वेट करना है, ठीक है। तो करने के बाद देखिए यहाँ पर <clears throat> ये देखिए छोटा हो गया। अभी आपको यहाँ पर नेक्स्ट करना है, करके यहाँ पर फादर नेम डालना है, जो भी फादर नेम है उसको यहाँ पर डालना है। तो यहाँ पर डेमो डाल देता हूँ, टेस्टिंग पर्पज़ के लिए है तो इसलिए डेमो डाल देता हूँ। यहाँ पर दोनों में एक ही डालना है, ऊपर में एक बार डालना है, नीचे एक बार डालना है, ठीक है। तो यहाँ पर नेक्स्ट। तो इसके बाद देखिए अगर आपको बाई पोस्ट, इसमें PAN कार्ड अप्लाई करने से बाई पोस्ट भी आएगा, ठीक है। तो बाई पोस्ट अगर आपको चाहिए, पियोन के द्वारा जो आता है उसको अगर चाहिए तो यहाँ पर यस करना है। यस करने से वॉलेट से एक सौ सात रुपया कटेगा। अगर नो करेंगे तो बाई पोस्ट नहीं आएगा, कार्ड नहीं आएगा, आपको जस्ट ईमेल में आएगा PAN कार्ड, उसके लिए सेवेंटी टू कटेगा। तो अगर आपको कार्ड भी चाहिए तो येस करना है, ये हमेशा येस ही करिए, अच्छा रहेगा, कस्टमर को PAN कार्ड घर में मिल जाएगा, ठीक है।
उसके बाद जो भी कस्टमर का मोबाइल नंबर है उसको डालिए। यहाँ पर मेरा ही फ़ोन नंबर डाल दिया दिखाने के लिए। तो यहाँ पर ईमेल आईडी डालिए, कस्टमर का ईमेल आईडी जो है उसको डालिए, इसी में मेल में PAN कार्ड का कॉपी आता है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको हमेशा रेसिडेंट करना है। अगर फोटो साइन वाला अपलोड किया, सिलेक्ट किया है तो इसको पूरा भरना होगा। और ये जो डिटेल है आधार कार्ड में, कस्टमर का जो आधार कार्ड है उसमें जो है उसी को डालिए। अगर दूसरा डाल देंगे तो PAN कार्ड रिजेक्ट हो सकता है एनएसडीएल में जाके, ठीक है। तो हमेशा यहाँ पर जो कस्टमर का जो एड्रेस है उसी को डालिए। यहाँ पर कस्टमर का फादर नेम डाल दीजिए ताकि पोस्ट ऑफिस में थोड़ा इजी हो जाए। तो यहाँ पर इस तरह से लिख सकती है, जिस तरह से फादर नेम मैंने डेमो लिखा था तो आप भी यहाँ पर जो कस्टमर का नेम है इस तरह से सन ऑफ, अगर लड़का है, लड़का का PAN कार्ड अप्लाई कर रही है तो एस ओ डालिए, अगर लड़की का है तो डी ओ डालिए, अगर शादी हो गया तो यहाँ पर डब्ल्यू वाइफ ऑफ डाल के उसका हस्बैंड का नाम डाल सकती है। तो ठीक है, इस तरह से डालिए। यहाँ पर विलेज का नाम डालिए, यहाँ पर पोस्ट ऑफिस का नाम डालिए, यहाँ पर सिटी का नाम डालिए, आपका जो नज़दीक का जो सिटी है वो डालिए, और यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट का नाम डालिए, और यहाँ पर इंडिया सेलेक्ट कीजिए, ठीक है। और यहाँ पर आसाम सेलेक्ट कीजिए, यहाँ पर पिन कोड सेलेक्ट कीजिए डाल के। यहाँ पर जिप कोड डाल ज़रूरत नहीं है, ये ऑफिस एड्रेस भरने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। यहाँ पर कुछ भी नहीं करना है, PAN नंबर ये सब मेंशन नहीं करना है, नेक्स्ट करना है। नेक्स्ट करने के बाद देखिए यहाँ पर फोटो साइन वाला अपलोड करने का ऑप्शन आ गया। तो आपको यहाँ पर अगर मान लीजिए आधार कार्ड में कुछ एड्रेस दूसरा है और आपको थोड़ा जो जहाँ पर PAN कार्ड लेना है उसका एड्रेस अलग है, तो आपको उसके लिए एड्रेस प्रूफ भी देना होगा। तो उसके लिए आप ये सब प्रूफ है, आप कोई भी एक देख सकती है। यहाँ पर जो भी आपका सपोर्ट आपके पास है उसको लगा सकती है, जिस तरह से यहाँ पर domicile certificate, driving licence, elector voter I card, इस तरह से पासपोर्ट। अगर आपको आधार कार्ड में एड्रेस अलग है और जहाँ पर मंगाना है कार्ड उसको एड्रेस अगर अलग है तो यहाँ पर दूसरा डॉक्यूमेंट आपको एक पीडीएफ में देना होगा। इसका जो पीडीएफ का यहाँ पर डॉक्यूमेंट अपलोड करना होगा, यहाँ पर आधार कार्ड अपलोड करना होगा, और दूसरा जगह पे लेना है तो एन एक्स आर ए भी दे सकती हो, प्लस पासपोर्ट अगर देना है, ड्राइविंग लाइसेंस है तो उसको पीडीएफ बनाना होता है। आ, कोशिश कीजिए 300 के बी के नीचे हो, 300 के बी के ऊपर जाने से नहीं होगा, 100 के बी में करिए तो बेस्ट रहेगा। एक पीडीएफ के साथ दो देने से भी चल जाएगा। तो यहाँ पर आपको क्लिक करना है। अगर दो तीन डॉक्यूमेंट अपलोड करना है, दो तीन पीडीएफ, तो यहाँ पर ऐड डॉक्यूमेंट करके करिए, ठीक है। इस तरह से आपको यहाँ पर करना है। और यहाँ पर देखिए साइज दिया हुआ है, फोटो का साइज क्या होना है, three into five into two into five C M करके होगा फोटो, और सिग्नेचर जो होगा two into four into five C M, ठीक है। फिफ्टी के बी के नीचे होना है, दस पंद्रह के बी के अंदर फोटो और साइन बनाइए। और आधार कार्ड का जो कॉपी है पीडीएफ है, आधार कार्ड को पीडीएफ में करना होगा, फोटो और साइन जेपीजी में करना होगा, ठीक है।
उसको करके यहाँ पर अपलोड करके यहाँ पर। तो दोस्तों अगर फ़ोटो और साइन को आपको क्रॉप करना है तो आप इजीली हमारा टूल से कर, कर सकते हैं। तो इसके लिए क्या करना है, हमारा वेबसाइट का जो होम पेज है तो इसमें आना है, देखिए नीचे देखिए फ़ोटो क्रॉपिंग टूल, इसमें आना है, ठीक है। इसमें क्लिक करने के बाद इस तरह से आपको यहाँ पर शो करेगा। तो आपको क्या करना है, यहाँ पर देखिए फ़ोटो के लिए यहाँ पर जो भी कस्टमर का फ़ोटो है उसको सिलेक्ट करना है। तो यहाँ पर सपोज मैंने एक फ़ोटो यहाँ पर मैंने इसी को यहाँ पर कर देता हूँ, ठीक है। तो ये बॉक्स में आपको इस हिसाब से सेव कर लेना है। और सन मतलब ये फ़ोटो को थोड़ा मतलब सेल्फी फ़ोटो नहीं होना चाहिए, थोड़ा अच्छा फ़ोटो होना चाहिए, ठीक है। इस तरह से आपके पोजीशन यहाँ पर देख के उसका देख के यहाँ पर क्रॉप फोटो इसमें क्लिक करना है। करने के बाद यहाँ पर देखिए डाउनलोड में की क्लिक कीजिए, ये डाउनलोड हो जाएगा। सेम सिग्नेचर के लिए आपको क्या करना है, यहाँ पर इस तरह से सिग्नेचर जो भी आपका कागज़ में सिग्नेचर लेना है उसको स्कैन करके यहाँ पर या फोटो मार के लेके यहाँ पर आपको इस तरह सिग्नेचर भी कर सकती है। देखिए यहाँ पर ये जो सिग्नेचर है एकदम परफेक्टली यहाँ पर आ गया, ठीक है। तो यहाँ पर दिखा देता हूँ फोटो, ये रहा फोटो और ये रहा सिग्नेचर, ठीक है। तो इस तरह से आप ये टूल से फोटो और साइन भी क्रॉप कर सकती है। आपका जो भी प्लेस है जहाँ से अप्लाई कर रही है उसका प्लेस यहाँ पर डाल दीजिए। डालने के बाद यहाँ पर आपको जो भी फोटो कस्टमर का फोटो है उसको यहाँ पर सिलेक्ट कीजिए। तो देखिए यहाँ पर फोटो अपलोड कर दिया। यहाँ पर सिग्नेचर के लिए आपको जो भी सिग्नेचर बनाया हुआ है उसको यहाँ पर करना है। यहाँ पर देखिए सिग्नेचर जो है वो जेपीजी में होगा, पीएनजी में होगा, जीप में होगा। तो आपको पीएनजी अगर बनाना है तो पीएनजी भी बना सकते हैं। यहाँ पर सेलेक्ट करके यहाँ पर सबमिट कीजिए, यहाँ पर सिग्नेचर अपलोड हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद आधार कार्ड को यहाँ पर कस्टमर का आधार कार्ड, यहाँ पर मैंने जो आधार कार्ड बनाया उसके साथ ही PAN कार्ड भी दिया, ताकि यहाँ पर करेक्शन कर रहा हूँ तो इसीलिए PAN कार्ड भी आधार कार्ड के साथ दे दिया। आप अगर चाहे तो अलग से यहाँ पर ऐड करके PAN कार्ड अपलोड कर सकती है। तो कोशिश कीजिए जो पीडीएफ उसमें जो इमेज का साइज है 200 डीपीआई हो, ठीक है। यहाँ पर ऑनलाइन में बहुत सारा कन्वर्टर मिल जाता है, आप इजीली कर पाएंगे। तो यहाँ पर सबमिट करना है, ठीक है। यहाँ पर अपलोड में करना है, यहाँ पर सिलेक्ट करके देखिए अपलोड सक्सेसफुल या और भी अगर डॉक्यूमेंट अपलोड करना है तो यहाँ पर मरना है, नहीं तो नहीं मरना है, ठीक है। यहाँ पर सबमिट करना है। सबमिट करने के बाद यहाँ पर एक बार कॉन्फर्म करना होगा, पूरा डिटेल आएगा आपको, जस्ट यहाँ पर कॉन्फर्म में क्लिक करना है। करने के बाद अगर आपको फिंगर है, आपके पास मंत्रा या मार्फो है तो यहाँ पर करिए। अगर आपके पास, और इसके लिए आपको ड्राइवर भी कंप्यूटर में इंस्टॉल हो, होना होगा। अगर आप मार्फो यूज़ करती है तो PAN कार्ड के लिए आपको लोकल होस्ट वाला जो सॉफ्टवेयर है उसको इंस्टॉल कीजिए, ठीक है। लोकल होस्ट देखिए आरडी सर्विस गूगल में सर्च कीजिए मरफू, उसके बाद उसमें डाउनलोड में जाइए, उसमें लोकल होस्ट वाला डाउनलोड करके उसको इंस्टॉल कीजिए तो ये काम करेगा। अगर न्यू वाला ऑप्शन में करती है, इसमें अगर करती है, यहाँ पर देखिए यहाँ पर दो ऑप्शन है, यहाँ पर और यहाँ पर अगर करती है तो यहाँ पर दो बार ओटीपी देना होगा, ठीक है। दो बार ओटीपी देने के बाद ये बन जाएगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए दो बार यहाँ पर अंडर प्रोसेसिंग एंड यहाँ पर दो बार मैंने इसमें क्लिक किया था तो यहाँ पर देखिए 240 यहाँ पर होल्ड हुआ है, यहाँ पर 240 यहाँ से माइनस हुआ है। तो यहाँ पर जब तक ये घूमेगा तब तक ये <laughs> अंडर प्रोसेसिंग में है, आधा घंटा के लिए यहाँ पर होल्ड में है। आधा घंटा बाद फिर से यहाँ पर प्लस होके यहाँ पर बैलेंस आ जाएगा। उसके बाद आप दोबारा यहाँ पर नाम वगैरह भर के यहाँ पर सबमिट करके PAN कार्ड कस्टमर का बना सकती है। तो बहुत इजी है। अगर आपको मोबाइल से करना है सेम यही वेबसाइट को Sharif digital point dot com ये वेबसाइट को आपको मोबाइल का क्रोम ब्राउज़र में ओपन करके कस्टमर का PAN कार्ड बना सकती है, ठीक है। सेम प्रोसेस से जस्ट स्क्रीन को छोटा हो जाएगा इस तरह से, इस तरह से करके आप यहाँ पर नाम डाल के यहाँ पर वो डाल के कर सकती है। इस तरह से सारा मोबाइल फ्रेंडली है पेज, तो आप मोबाइल में इजीली कर सकती है, कोई इशू नहीं है। तो दोस्तों यहाँ पर आपको बायोमेट्रिक सेलेक्ट करना है अगर आप मंत्रा या मरफो यूज़ करती है। और यहाँ पर आपको अगर फ़ोटो साइन अलग से अपलोड करती है तो एक ही बार ओटीपी या फिंगर देना है। तो यहाँ पर वही कर रहा हूँ। तो यहाँ पर कस्टमर का जो आधार नंबर है उसको डालना है। डाल के यहाँ पर मार्फू देखिए, मार्फू यहाँ पर लगा हुआ है, इसको सिलेक्ट किया करके यहाँ पर आपको क्या करना है, यहाँ पर कैप्चर में क्लिक करना है। तो यहाँ पर साइड में आपका फिंगर देने का ऑप्शन आएगा। देखिए इस तरह से आपको करके देखिए यहाँ पर 10 सेकेंड वेट कीजिए, ऑटोमेटिकली ये रीडायरेक्ट होके चला जाएगा, ठीक है। और यहाँ पर आपका एक्नॉलेजमेंट नंबर देखिए ये है एक्नॉलेजमेंट, ऊपर वाला एक्नॉलेजमेंट नंबर, ठीक है। तो इस तरह से आप अप्लाई कर सकती है। और यहाँ पर आपको यूज़र लॉगिन में दोबारा जाके ये पूरा डिटेल आपको इसके अंदर शो करेगा, दिखा दिखा देता हूँ, रुकिए। इसके अंदर जाइए, देखिए पेपरलेस लिस्ट में वो पूरा यहाँ पर शो करेगा इस तरह से, ठीक है। तो तो आपको यहाँ पर आके रजिस्ट्रेशन करिए, आईडी इंस्टेंट में प्रोवाइड कर दूंगा, ठीक है। वीडियो पूरा देखने के लिए थैंक यू। और फ्रेंड्स अगर आपको कुछ भी जानकारी लेना है या कुछ प्रॉब्लम आ रहा है तो आप मुझे एनीडेस्क से यहाँ पर सपोर्ट भी ले सकती है। मेरा नाम है Sharif Uddin Ahmed, मेरा phone number seven double zero double two one four one eight seven, ठीक है। तो कोई इशू आता है तो कॉल कीजिएगा, कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगा, आप इजीली कर पाएंगे, ठीक है। तो अगर आपने अगर বাংলা মানে বাংলাতে কথা বলবার চান তো বাংলাতে কথা বলতে পারবেন। আমি বাংলা, অ্যাসামিস, হিন্দি মানে সব ভাষাতে কথা বলতে পারবেন, কোনো অসুবিধা নাই। আমার বাড়ি আসামে, ঠিক আছে। তো আসামে অ্যাসামিস মানে বাংলাতেও কথা বলতে পারি, অ্যাসামিসও পারি, প্লাস এই হিন্দিতেও পারি, মানে কোনো অসুবিধা নাই, আপনার কোনো টেনশন হবে না, যে কোনো টাইমে ফোন করতে পারবেন। तो वीडियो पूरा देखने के लिए थैंक यू।
और वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे लिंक है रजिस्ट्रेशन का, आप रजिस्ट्रेशन कर सकती है अगर आपके पास आईडी नहीं है। और अगर आपने हमारा से कोई भी आईडी पहले लिया हुआ है तो आपको दोबारा यहाँ पर बनाने के लिए ज़रूरत नहीं है। आपके पास जो भी आईडी है जो कि हमारा से लिया हुआ है, जस्ट आप यहाँ पर आके सेम यूज़र आईडी से लॉगिन कर सकती है। तो आपको क्या करना है, देखिए यहाँ पर आके आपको क्या करना है, यहाँ पर यूज़र शुरू में आपको क्या करना है, अगर पासवर्ड जो यूज़र आईडी है यहाँ पर फॉरगेट में क्लिक करना है करके यहाँ पर आपका जो भी यूज़र आईडी है उसको डाल के सबमिट कीजिए। कोशिश कीजिए लास्ट में स्पेस वगैरह ना जाए, तो यूज़र आईडी डाल के यहाँ पर सबमिट कीजिए। उसके बाद आपका मेल में पासवर्ड जाएगा, उसके बाद आप पासवर्ड से यहाँ पर यूज़र लॉगिन में आके लॉगिन कर सकती है। इस तरह से लॉगिन करके यहाँ पर PAN कार्ड बना सकती है और ये थर्टी मिनट के बाद यहाँ पर वॉलेट में फिर से बैलेंस हो जाएगा। ठीक है, तो इस तरह से एक डेमो अकाउंट मैंने बनाया आप लोगों को दिखाने के लिए। तो फ्रेंड्स वीडियो पूरा देखने के लिए थैंक यू.